जिद दिन ये अउसर आया मैं आयोद्या पहुचा और पल-पल मेरे मन में एक अलग ही भाव जटता था और प्रत्यक्ष में जिब मैं राम लुद्धा के मुद्धिय के सामने खड़ा रहा है राखों की चमक, कि निर्दोस चहरा, हल्थ किसी मुस्का यहने ऐसा लग रहा था कि सच मुझ में 500 साल का सपना इस पर मुझे प्रत्यवी बढ़ता रहा है मैं बड़ा भावग था, मिरे पास परिस्ति देगा बढ़न करने के लिए शब्दद तो नहीं है लेकिन उनकी आखे उस पुरा पुरा प्यत्तिक जीवन पर लग रहा है, जैसे हम बाप कर रहे हैं जैसे हम कुछ उनके तरफ से कोई संदेश आ रहा है, हम उस संदेश को स्विकार करने के लिए जैसे तड़प रहे हैं एक ऐसा नाता था और बीच में कोई कर्टेन नहीं था, अब बहुत बड़े लोग हैं जो साइद इसको मैं समझाने पहूंगा, कभी भी नहीं समझा पहूंगा, जो मैं फिल्ड करता था मैं अभी भी दुबारा एक बार गया था, तो जो टर्श के नियम उस प्रकार तो नहीं जा सकता था, वहीं से बार रहे करके मुझे पुजा करने थी, लेकिन इस बार भी गया तो मुझे वही द्रश्य आ रहा है जो पहली दिन मेरे में तका, मुझे इस ध्यानी नहीं रहा और जो मैं इस प्रकार के तिती में हुते में अगी मांदमांका नहीं हुजे, मेरे मन में 140 करोड देशवाल सीवह होते हैं, उनका कर्णान होता है, मेरे देश कर प्रणान होता है, और मुझे रखता है कि जब मुझे महा टर्श्य नहीं बताया, कि साब यहा लाखों लोग कि लिकिन 20-30 परसन ऐसे आपरी होते हैं जो एक एक खंबा पकड़ करके रोते हैं उनको खंबे से छुरबा करके लाट दूर करना हमारे मुश्किल हो जाता है शायद ही कोई होगा जिसके आंग में आशू ना आते हो